डॉक्टर हैं वो पूरी तरह से इसका विरोध कर रहे हैं। जयपुर में हाल ही में वार्ता हुई, मगर वार्ता में किसी प्रकार का कोई नतीजा नहीं निकला। एमआई से जुड़े हुए जो संस्था है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है, उनसे जुड़े हुए डॉक्टर अशोक शारदा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करना चाहेंगे। सर, राइट टू हेल्थ जो बिल है उसका विरोध क्यों कर रहे हैं निजी डॉक्टर?
देखिए, राइट टू हेल्थ जो व्यवस्था है ये एक आम नागरिक का अधिकार है और आम नागरिक के अधिकार को कभी भी डॉक्टर उससे छीनना नहीं चाहता है। ये सुविधा ऑलरेडी चल रही है सरकारी तंत्र में भी और प्राइवेट अस्पतालों में भी। मानवीयता के तौर पर यदि कोई भी एक्सीडेंट इमरजेंसी का मरीज आता है तो उसको सब जगह इलाज मिलता है और इतनी मानवीयता अभी लोगों में बरकरार है, बाकी है कि वो सब उसको फर्स्ट एड देना बिल्कुल अपना कर्तव्य समझते हैं। तो इस बिल का नाम ही मूलतः गलत लिया गया है कि राइट टू हेल्थ बिल नहीं है, right to accident treatment bill है। जहाँ कभी एक्सीडेंट में किसी को अगर कोई एकदम से चोट वोट लग जाती है, कोई घायल हो जाता है या वाहन का एक्सीडेंट हो जाता है और उसको कोई लेकर जाए अनजान व्यक्ति, तो उसको प्रत्येक जगह इलाज की सुविधा है और उसके लिए दो-दो घंटे की सभी अस्पतालों में व्यवस्था निश्चित है, जो सुप्रीम कोर्ट भी कहता है और हमारा संविधान भी उसको एक आम नागरिक को अधिकार देता है। सरकार इस बिल को हाईलाइट करके ज़बरदस्ती एक वाहवाही जनता के बीच लूटना चाहती है कि हम भारत में पहले ऐसे राज्य हैं जो इस बिल को ला रहे हैं। साथियों, मैं आपको कहना चाहूँगा कि इस प्रकार की व्यवस्था पांच राज्यों में ऑलरेडी पूरे देश में चल रही है, जिसमें दिल्ली है, गुजरात है, तेलंगाना है, कर्नाटक है, तमिलनाडु और बंगाल है। इन सब जगह ये व्यवस्था ऑलरेडी चल रही है और सुप्रीम कोर्ट का स्पष्ट निर्देश है कि इस प्रकार की कहीं भी व्यवस्था होती है तो सरकार उसकी जिम्मेदारी निभाए और प्राइवेट अस्पताल यदि इस काम को करते हैं तो उसके लिए सरकार उनको चिन्हित करे। अब जो दूसरा विषय है, इसको राइट टू हेल्थ बिल नाम इसमें नहीं होना चाहिए, right to accident treatment bill होना चाहिए इसका नाम, जिसके लिए प्रत्येक व्यक्ति अपना हकदार है। आप सबसे पहले फूड सेफ्टी बिल लाए और फूड सेफ्टी बिल में आपने कहा कि हमको प्रत्येक व्यक्ति को भोजन कराना है और प्रत्येक व्यक्ति को सस्ती दर पे भोजन कराना है। आपने उसके लिए इंदिरा रसोई योजना खोली और वो बहुत सफल अच्छी स्कीम आपकी चल रही है जो जनहित में है। क्या आपने किसी फाइव स्टार होटल को या थ्री स्टार होटल को या किसी बड़े रेस्टोरेंट को कहा कि वहाँ पर जाकर कोई भी व्यक्ति रात दिन रात कभी भी जाकर फ्री में भोजन कर सकता है? आप नहीं कह पाते इस चीज़ को। फिर आपने क्या किया कि जो ऑलरेडी फ्री सर्विसेज सरकार की हैं वो इतनी अच्छी प्रकार की सेवाएं पिछले पाँच से दस साल में डेवलप हुई हैं और बहुत अच्छा सरकारी तंत्र हमारे अस्पताल, medical college, district hospital, dispensaries काम कर रही हैं। यदि आप फिर भी उनको मानते हैं कि हम ये इनके जरिए स्वास्थ्य सेवाओं को देने में हम अक्षम हैं, तो प्राइवेट सेक्टर को हम साथ लेना चाहते हैं, यानी आप प्राइवेट सेक्टर की सेवाओं को आउटसोर्स करना चाहते हैं, तो जिन सेवाओं को आप आउटसोर्स करना चाहते हैं कम से कम उनसे प्रॉपर कंसल्टेशन, उनकी राय शुमारी, उनकी दरों का निर्धारण, उनके पुनर्भरण की व्यवस्था ये होनी चाहिए। किसी भी आप इंडस्ट्री को ये नहीं कहते कि साहब मुफ्त में इतने आप सामान बांट देना, किसी भी फूड इंडस्ट्री को नहीं कहते, किसी एग्रीकल्चरिस्ट को नहीं कहते कि मुफ्त में इतना अनाज बांट देना, फिर ये चिकित्सा पर ही क्यों आप लादना चाहते हैं। इस प्रकार से जब ये कंसल्टेशन नहीं किया गया तो हमने इनको लिख लिख कर सरकार ने हमसे प्रस्ताव आमंत्रित किए कि अपने सुझाव दीजिए। पिछले चार महीने से हमारी टीम लगातार सरकार को सुझाव दे रही है और उनचास पेज का हमने रिकमेंडेशन और रिजोल्यूशन क्या इस एक्ट में होना चाहिए, क्या इसमें गलती है और क्या इसका सुधार होना चाहिए जो जनता का हित करे और चिकित्सकों का हित भी उसमें सुरक्षित रहे। मरीज के अधिकार को छीनना हमारा कर्तव्य नहीं है, परंतु चिकित्सकों के हित की सुरक्षा करना हमारा कर्तव्य है और दोनों का इसमें भला हो ये सरकार का कर्तव्य है। एक तरफा मुंह करके सरकार इस फायदे को नहीं ले सकती है। जिन मुद्दों पर सरकार चुनाव में जाना चाहती है, चिरंजीवी योजना, आरजीएचएस योजना जो अच्छी स्कीम्स चल रही हैं और उसके साथ में राइट टू हेल्थ बिल, इसको माध्यम करने वाले या इसको जनता को पहुंचाने वाले जो चिकित्सक वर्ग है, जिनके आधार पर आप चुनाव में आना चाहते हो और अपनी सरकार रिपीट करना चाहते हो, तो उसके लिए कम से कम उस वर्ग को तो साथ लीजिए, उसका विश्वास जीतिए और उनकी समस्याओं को सुनिए और उनके लिए उपयुक्त सुविधाएं यहाँ पर निर्धारित करिए। ये हमारा कहना है। इस बिल में जो सबसे बड़ी समस्या है, एक तो इमरजेंसी वर्ड का डेफिनेशन इनका बिल्कुल कतई सही नहीं है कि इमरजेंसी वर्ड को कौन डिफाइन करेगा। हमारे यहाँ इमरजेंसी मरीज तय करता है। मरीज को जब आवश्यकता होती है, यदि वो आठ दिन से बीमार है और नौवें दिन फला डॉक्टर को दिखाने की उसको याद आ गई तो उसी दिन वो इमरजेंसी कहलाता है। उसके आने जाने के साधन की भी इमरजेंसी होती है, बस का टाइम, ट्रेन का टाइम, पेट दुखना, खांसी जुकाम, दस्त, उल्टी, प्रत्येक वेदना उसके लिए इमरजेंसी का काम करती है।
अब जिस तरह से सरकार राइट टू हेल्थ बिल लाना चाहती है तो किस तरह का विरोध देखने को मिलेगा आगे?
अभी तो तात्कालिक तौर पर जैसा सभी सदस्यों ने तय किया कि 22 तारीख का जो है सांकेतिक बंद है, 22 तारीख इसलिए चुनी गई है, हालांकि उस दिन रविवार है पर सारे अस्पताल खुले रहते हैं, काम करते हैं रविवार को भी, तो इसलिए उस दिन बंद का आयोजन किया गया है। क्यों? क्योंकि 23 तारीख को एक प्रवर समिति की बैठक होने जा रही है, जो माननीय विधायकों के एक दल बनाया गया है, 16 विधायकों का, उनको हमने व्यक्तिगत अपने मेमोरेंडम दिए हैं और निवेदन किया है कि आप इसका बिल का विरोध करें, नंबर एक। और नंबर दो, 22 तारीख का जो ये विरोध सांकेतिक हमारा रहेगा, उसके बाद जयपुर में भी कुछ संस्थाएं 23 तारीख को भी बंद करेंगी, यानी दो दिन का लगभग ये बंद हो जाएगा। और उसके बाद भी सरकार नहीं सुनती है तो अगली योजना कार्यनीति जो हमारे स्टेट बॉडी है, हमारे एग्जीक्यूटिव बोर्ड है, वो तय करेगा। वो समय से आपको बता देंगे कि किस प्रकार का विरोध करेंगे।
तो देखिए, राजस्थान में राइट टू हेल्थ बिल लाने की तैयारी कर रही है अशोक गहलोत सरकार, मगर कहीं ना कहीं जो निजी हॉस्पिटल है और निजी जो डॉक्टर है उनमें इस बिल को लेकर काफ़ी विरोध है। और 22 तारीख को देखने को मिलेगा राजस्थान में कि निजी अस्पताल कहीं ना कहीं पेन डाउन हड़ताल भी यहाँ पर रखेंगे। कैमरामैन इंद्रवीर सिंह परमार के साथ राजेंद्र भारद्वाज, कोटा।